प्रिय छात्र छात्राओं, आज हम अपने BA part सेकंड के फर्स्ट पेपर मध्यकालीन भारत के इतिहास में अपने अगले टॉपिक पानीपत के प्रथम युद्ध के बारे में बात करेंगे। अभी हमने अपने पिछले लेक्चर्स में बात की थी कि सल्तनत काल मध्यकालीन भारत को हम दो भागों में बांटते हैं। एक हिस्सा सल्तनत काल कहता, कहलाता है और दूसरा हिस्सा मुगल वंश या मुगल काल कहलाता है। सल्तनत काल का तात्पर्य उस समय से है जहाँ शासन इस्लामिक नियमों के हिसाब से चला, जहाँ शासक बादशाह अल्लाह को माना गया, ईश्वर को माना गया और खलीफा के नाम पर शासन किया गया और भारत में शासन करने वाला जो शासक था वह सुल्तान माना गया और उनके द्वारा शरीयत के नियमों के हिसाब से इस्लामिक सिद्धांतों के आधार पर भारत में शासन संचालित किया गया। सल्तनत की स्थापना दास वंश के माध्यम से हुई, जिसमें कुतुबुद्दीन ऐबक उसका प्रथम शासक था और सल्तनत की समाप्ति इब्राहिम लोदी के समय में हुई, लोदी वंश के समय में, जिसके बाद मुगल वंश की नींव बाबर के द्वारा रखी गई। लोदी से बाबर को सत्ता पहुँचने के लिए जो युद्ध जिम्मेदार था वह युद्ध पानीपत का प्रथम युद्ध माना जाता है। भारत के मुगल साम्राज्य, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के द्वारा की गई। बाबर समरकंद फरगना का वासी था, उसके पिता समरकंद फरगना के शासक थे और उनके बाबर बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति था, लेकिन शीघ्र ही उसके पिता की मृत्यु हो गई और उसके बाद वह शासक बना। लेकिन उसके चाचा और चचेरे भाई के द्वारा बाबर को समरकंद और फरगना से निष्कासित कर दिया गया। बाबर ने समरकंद और फरगना को प्राप्त करने का प्रयास किया, लेकिन वह उसमें सफल नहीं हुआ। इसलिए वह समरकंद और फरगना से रवाना होकर के आधुनिक अफगानिस्तान के काबुल, कंधार और हेरात की तरफ आया और उसने काबुल, कंधार और हेरात को जीतकर अपने आप को वहाँ का शासक स्थापित कर लिया। जिस समय बाबर काबुल, कंधार और हेरात का शासन स्थापित कर रहा था, उस समय <clears throat> Bharat में इब्राहिम लोदी का शासन था और इब्राहिम लोदी ने अपने अमीरों के साथ में बहुत ही कठोरतापूर्वक व्यवहार किया और इसके अतिरिक्त इब्राहिम लोदी एक अफगानी शासक था और जो तुर्क अमीर सरदार थे वो अफगानी शासक को स्वीकार करना नहीं चाहते थे। ऐसे में पंजाब के सूबेदार दौलत खान ने बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया। इसके पीछे उसकी मंशा यह थी कि बाबर तो समरकंद फरगना का शासक है, वह दौलत खां के समर्थन में लोदी से युद्ध करेगा, जिसमें लोदी पराजित हो हो जाएगा, इब्राहिम लोदी पराजित हो जाएगा और दौलत खां को पंजाब भारत का शासन प्राप्त हो जाएगा। लेकिन सूबेदार दौलत खां लोदी अपने मंसूबों में सफल नहीं हो पाया, क्योंकि बाबर ने जब पुनः समरकंद फरगना पर अधिकार करने का प्रयास किया, वो प्रयास उसके चाचा के द्वारा असफल कर दिए गए। अब बाबर के समक्ष काबुल, कंधार, हेरात के अलावा और कोई विकल्प नहीं था और इसलिए वो भारत पर भी अपना अधिकार स्थापित करना चाहता था और दौलत खां जैसे लोगों ने बाबर के लिए ये मार्ग सुगम कर दिया। बाबर ने तेज़ी से भारत की ओर अभियान किया और इस अभियान में वो शीघ्रता से सिंधु नदी को पार कर पंजाब पहुँच गया और पंजाब पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। पंजाब पर अपनी स्थिति मजबूत करने के बाद बाबर दिल्ली की ओर रवाना हुआ। बाबर के आने की सूचना जब इब्राहिम लोदी को पता चली तो इब्राहिम लोदी भी अपनी सेना के साथ बाबर का सामना करने के लिए पहुँचा और दोनों सेनाएँ पानीपत, दिल्ली के नज़दीक पानीपत के ऐतिहासिक मैदान में आमने सामने डट गई। बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य 12 अप्रैल 1526 को पहला पानीपत का युद्ध हुआ। पानीपत के युद्ध में दोनों की सेनाओं को लेकर के इतिहासकारों में मत मतांतर है। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि बाबर की जो आ, सेना थी, इब्राहिम लोदी के पास तो बहुत बड़ी सेना थी। इब्राहिम लोदी के लिए माना जाता है कि उसके पास एक लाख सैनिक, दस हज़ार हाथी थे और कुछ लोग बाबर की सेना दस हज़ार बना बताते हैं। निज़ामुद्दीन बदायूनी और अब्दुल्ला कहते हैं कि इब्राहिम के पास एक लाख सवार, एक हज़ार हाथी, बाबर के पास पंद्रह हज़ार सवार थे। अबुल फजल फरिश्ता और तारीख़ अल्फ़ी के लेखक मुल्ला अहमद का कहना है कि इब्राहिम के पास में एक लाख सैनिक थे और बाबर के पास बारह हज़ार सैनिक थे। अलाउद्दौला के अनुसार इब्राहिम के पास दो लाख और बाबर के पास में दस हज़ार सैनिक थे। गुलबदन बेगम ने भी बताया कि इब्राहिम के पास एक लाख अस्सी हज़ार सवार, डेढ़ हज़ार हाथी और बाबर के पास बारह हज़ार आदमी थे, जिनमें से युद्ध करने वाले केवल छः सात हज़ार सैनिक ही थे। बाबर और <clears throat> खफी खां ने भी ये कहा कि इब्राहिम लोदी के पास एक लाख और बाबर के पास में दस हज़ार सैनिक थे। बाबर और लोदी की सेनाओं के बीच में जो संख्याओं का इतना ज़्यादा उतार चढ़ाव है, कुछ लोग मानते हैं कि बाबर के पास चौबीस हज़ार सैनिक हैं। कैम्ब्रिज शॉर्टर हिस्ट्री के अनुसार बाबर के पास युद्ध के केवल दस हज़ार सैनिक थे। विलियम्स ने बाबर की सैनिकों की संख्या आठ हज़ार और इब्राहिम लोदी की एक लाख। अब यह माना जा सकता है कि पानीपत के युद्ध के अंतर्गत बाबर के पास चौबीस पच्चीस हज़ार सैनिक और इब्राहिम लोदी के पास पचास हज़ार सैनिक थे। दोनों की सेनाएँ एक दूसरे के आमने सामने इकट्ठी हो गई। बाबर ने युद्ध क्षेत्र में व्यूह रचना की। बाबर ने तुलुक, तुलुगमा पद्धति से अपने युद्ध की रणनीति तैयार की और <clears throat> Ibrahim Lodi ने परंपरागत तरीके से अपनी युद्ध की व्यूह रचना तैयार की। पानीपत ने, में, के मैदान में बाबर ने एक तरफ जो उसकी दाहिनी सेना थी उधर कस्बा पड़ता था। सेना के बाईं ओर उसने खाई खोदकर उसमें सूखी डालियाँ और वृक्ष की टहनियाँ डाल दी। और इसके अतिरिक्त बाबर के द्वारा <clears throat> गतिशील गाड़ियाँ रखी गईं और बैलों के बटे हुए चमड़े से जंजीरों के समान बांधकर उसने सुरक्षा पंक्ति तैयार की। उसने तोप का तोप तोप खाने को भी कुछ इस तरीके से स्थापित किया था। उसने प्रत्येक दो गाड़ियों के बीच में जो फासला बना के रख रखा था और वहाँ पर उसने अश्वरोही रख रखे थे। बंदूकची गाड़ियों और तोड़ों के पीछे खड़े होकर गोली चला सकते थे। तो इस तरीके से बाबर ने अपने तोपखाना, अश्वरोही और पैदल सैनिकों को बहुत ही रक्षात्मक तरीके से स्थापित कर रखा था। तोपखाने का जो दाहिना पार्श्व था उसका संचालन उस्ताद अली के हाथों में था और बाएँ का संचालन मुस्तफ़ा के हाथ में था। <clears throat> मोटे रूप से बाबर ने सेना को तीन भाग में बांटा। दाएँ पक्ष की सेना का नेतृत्व हुमायूं कर रहा था, बाएँ पक्ष का नेतृत्व मेहंदी ख्वाजा और मध्य भाग के दाहिने पक्ष को चिन तैमूर सुल्तान को सुपुर्द किया और बाएँ भाग को खलीफा ख्वाजा मीर मीरान को दिया गया। तोपखाने के पीछे मध्य भाग में सेना का आगे का जो भाग था उसका नेतृत्व खुसरो बैकुलताश को सौंपा गया और इन सब के पीछे केंद्रीय स्थान में संचालन स्वयं बाबर कर रहा था। केंद्र को भी उसने दाहिने केंद्र और बाएँ केंद्र में बांट रखा था और केंद्र में बाबर के ने सुरक्षा के लिए आरक्षित सैनिक भी रखे हुए थे। इस तरीके से तुलुगमा पद्धति से जो रणनीति बाबर के द्वारा बनाई गई, ये अब आप प्रश्न ये उठता है कि तुलुगमा का तात्पर्य क्या होता है? तुलुगमा का तात्पर्य है वह दस्ता जो सेना के दाएँ बाएँ कोनों पर रहता है और शत्रु के समीप आ जाने पर पीछे से उसे घेर लेता है। इसे आप इस तरह से समझिए जैसे एक सीधी रेखा में सेना की पंक्तियाँ लगी हुई हैं, एक दाएँ भाग से और एक बाएँ भाग पर सेना की पंक्तियाँ लगी हुई हैं। दाएँ बाएँ कोने पर तुलुगमा का दस्ता है। जब दूसरी सेना सामने से आकर के युद्ध करती है तो दोनों सेनाएँ जब आमने सामने लड़ती हैं तो तुलुगमा के दस्ते दाएँ बाएँ तरफ़ से आगे बढ़कर शत्रु सेना को पीछे से घेर लेते हैं। इस तरीके से चारों तरफ़ से शत्रु सेना को घेर लेने की जो पद्धति है उसे तुलुगमा पद्धति कहते हैं। इब्राहिम लोदी ने जो प्र, प्राचीन पुराना तरीका था उसके हिसाब से ही उसने अपनी सेना का की व्यूह रचना की। बाबर ने अपनी पुस्तक बाबरनामा में लिखा है कि इब्राहिम लोदी के सैनिकों की संख्या लगभग एक लाख थी और बाब इब्राहिम ने अपनी सेना को दाएँ बाएँ और मध्य भाग में विभाजित कर रखा था। और ये जो तीनों भाग हैं उनके अतिरिक्त अग्रगामी दल और पृष्ठ भाग था। इब्राहिम के पास में तोप खाने का अभाव था और उसकी जो सेना थी उसमें सभी अंगों में उतनी सुरक्षा और दृढ़ता नहीं थी जितनी कि बाबर के पास थी। और इसी तरीके से उसने वृक्षों की डालियों और खाई से भी कोई सुरक्षा पंक्ति नहीं बना रखी थी। बाबर ने अपनी सेना को पानीपत के कस्बे में बाईं ओर रखा और अपनी सेना का दायां भाग इस प्रकार सुरक्षित किया कि कस्बे की तरफ़ से उस पर कोई आक्रमण नहीं कर सके। और <clears throat> Ibrahim Lodi के पास हथियार भी बिल्कुल परंपरागत थे, सेना अव्यवस्थित थी और सेना के अंदर अनुशासन का अभाव था। इस व्यूह रचना के साथ दोनों, हालाँकि दोनों जो सेन, दोनों सेनाएँ हैं वो 12 अप्रैल 1526 में पानी के, पानीपत के मैदान में पहुँच गई थी और इब्राहिम लोदी की सेना भी उसके सामने थी, किंतु दोनों के मध्य युद्ध 20 अप्रैल 1526 को हुआ।
पंद्रह से बारह से उन्नीस अप्रैल तक जो सात आठ दिन का समय था, बाबर ने अपनी सेना की व्यूह रचना बनाने में, सेना को व्यवस्थित करने में लगाया। इस बीच में बाबर की सेना इब्राहिम लोदी की सेना पर छोटे मोटे धावे बोलती रही और यह अंदाज़ा लगाती रही कि जो इब्राहिम की जो सेना है वो किस तरीके की है। उसके पश्चात 19 अप्रैल 1526 को रात्रि में बाबर के चार पाँच हज़ार सैनिकों ने आक्रमण किया। हालाँकि इस अभियान में उन्हें असफलता का मुँह देखना पड़ा। इससे प्रोत्साहित होकर के 20 अप्रैल 1526 को प्रातःकाल में ही इब्राहिम की सेना ने बाबर की सेना के दाहिने हाथ पर आक्रमण किया और शीघ्र ही उसकी सारी सेना बाबर के सैनिक शिविरों की तरफ़ फैल गई। और इसके कारण इब्राहिम का जो सैनिक मोर्चा था वो बहुत अधिक विस्तृत हो गया और इसका बाबर ने भरपूर लाभ उठाया और तुलुगमा युद्ध पद्धति के कारण उसने चार दाएँ बाएँ दाएँ और बाएँ भाग से चक्कर काटकर शत्रु सेना को पीछे से घेर लिया और उसके कारण वर्षा बाणों की वर्षा प्रारंभ कर दी, तोप चलानी शुरू कर दी, जिसकी वजह से जो ये युद्ध है वो शाम तक बाबर के पक्ष में हो गया। इस युद्ध के अंत में बाबर की सेना ने इब्राहिम की सेना को पीछे धकेल दिया। इब्राहिम की सेना के पाँव उखड़ गए, उसके सैनिक तितर बितर हो गए, युद्ध छोड़कर भागने लगे। इब्राहिम लोदी भी इस युद्ध में वीर गति को प्राप्त हुआ और बाबर विजयी हुआ। इस प्रकार इस युद्ध को जीतने के साथ ही भारत से सल्तनत का शासन समाप्त हो गया और बाबर के द्वारा मुगल वंश की नींव रख दी गई। इस युद्ध के जो परिणाम रहे और बाबर को जीतने के जो कारण रहे, उनके बारे में बात करेंगे हम अपने अगले लेक्चर में।